प्यारे वच्चो नमस्कार आप सभी का स्वागत है पीकेटी एजुकेशनल अपडेट चेनल में और जो चेनल पर पहली बार आए हैं उन सभी से बिनम्र निवेधन की वेज चेनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि एजुकेशन से रिलेटेट सभी न्यूज रियल फेक्ट के स आपको टाइम पर मिल सके तो इस्टुटेंट्स कापी बेट कर रहे हैं कि कब इस साल हमारा सेलिवस रिडियूस होगा ब्लूप्रिंट कव आएगा क्योंकि अभी तक MP बोट की तरफ से ना तो ब्लूप्रिंट गोसित किया गया है दोजार इक्टिस बाबीस के लिए ना इ रिडियूस सेलिवस भी घोसित किया गया है कि कितने परसेंट इस बार कम होगा क्योंकि CBSE ने भी इस साल इस्टुटेंट दोजार इक्टिस बाबीस के लिए भी जुलाई में पूरा एक्जाम पेटर्न भी तैय कर दिया और 30 परसेंट कोर्स भी रिडियूस कर दिया है पि किस तरह एक्जाम लेना कोर्स डिडियूस को लेकर क्या अपडेटे वो मैं आपको बता रहा हूं तो पूरा वीडियो आप लोग ध्यान से देखिएगा नौबी से बारवी तक का पंदरा प्रतिस्ता सेलेवस कम करने की तैयारी हो रही है हलाकि पिछले साल एमपी बोर्ड ने सीबी एसी की तरज पर ही उसी की तरह जो है वो पूरा 30 परसेंट कोर्स डिडियूस कर दिया था कुछ सब्जेक्ट में उससे जादा भी हो गया था और इस साल आप सबी को पता है जैसे कि एमपी बोर्ड में अब पूरी तरह कक्षा पहली से लेकर बारवी तक जो सीबी एसी की बुक्स चलती है एएसी ये इा टी की जो बुक सब्जिक्ट की अभी तक नवभी से वारवी जो है वो साइइनस और मैस की ही केवल बुक चलती तो अब सेलेवस कम करने के लिए क्या ओरा क्योंकि अप्रेल में स्कूल लगे नहीं है तो यहां पर आद देनिक भासकर भुपाल की तरफ से एक न्यूस दी गई है कि स्कूल सिक्छा विवाग पिछले साल की तरह इस बार भी नौबी से बार भी कक्छा तक के सेलेवस को कम कर करने की तैयारी कर रहा है इसके लिए विवाग में दिन रात कवायच चल रही है मादमिक सिक्छा मंडल और आयूक तो लोक सिक्छन के दबतर में इस पर काम किया जा रहा है इसे सिलेवस सिंक्रोलाइजेशन कहा जा रहा है मुख्य विश्यों के विश्यों से सुजाओ भी मांगे गए हैं इस सिलेवस को 15 फीजदी कम करके 85 फीजदी तक लाया जाएगा हलाकि ये 15 फीजदी बोला जा रहा है जहां तक देखा जाए तो जो सिलेवस है वो 30 परसंट तक कम जरूर होगा परनतो अप इस पर MP बोर्ट में मंधन चल रहा है सितंबर तक हमारे सिक्छा म मंतरी जी ने कहा था कि नया ब्लूप्रिंट और सिलेवस गोसित कर दिया जाएगा जो भी रिड्यूस होगा तो जहां तक सितंबर के लास्ट तक जो है वो इस पूरे प्रक्रिया को कम्प्लीट करके MP बोर्ट की तरफ से नया सिलेवस जो रिड्यूस होकर आएगा और ब्ल 24,000 आर्स में कभी भी आप पूछ सकते हैं हमारे एक्सपर्ट से आप जो भी सवाल पूछना चाहें उसकी फोटो कीच कर आप सीधे भेज सकते हो लाइब वीडियो के माद्यम से भी सवाल को पूछ सकते हैं बहुत इजी स्टेप में आप इस एप को डाउनलोड कर सकते हैं मेरे डिस्क्रेशन बॉक्स में इसकी लिंक दिया आप वहां से डाउनलोड करें या गूगल प्ले स्टोर से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं तो बहुत ही आसान है यहां पर किसी भी सवाल को पूछना कक्छा चटवी से लेके बार भी तक हमारे काफे अच्छे बल्ब की पावर कितनी है अगर बल्ब जो है वो 220 वोल्टेज पर ऑपरेट हो रहा है इस बैटरी का जो वोल्टेज है वो आपको गिवेन है 220 तो यह आपको सिंपल रिलेशन होगे है यहां पर अब अगर गोसित कर दिया जाएगा क्योंकि फिर इस्टुएंट्स को तैयार भी करना रहती है और इस साल एकजाम होना यह कंफरम है और उसके लिए भी पूरी गाइडलाइन जो है वो MP वोट की तरफ से जारी कर दी जाएगी तो अभी 15% की बात हो रही है पर जहां था कि 30% जो है वो कर दिया जाएगा तो इसके लिए पूरी तरह से जो है वो काम MP व सका था तो यह बात तो था है कि MP वोट की तरफ से रिडियूस सेलिवस पे काम चल रहा है और जल्दी स्ट्रेंट से सितंबर के लास्ट तक आप लोगों को नया जो रिडियूस से वो कोसित करके बता दिया जाएगा बूलू प्रिंट भी आपके लिए जारी कर दिया जाए कि कितने परसेंट सेलिवस को रिडियूस किया जाए पर सेलिवस रिडियूस होना कनफाम है क्योंकि CVS ने भी कर दिया है अभी जो क्लासेस हैं वो पूरी तरह से स्कूल में नहीं लग रही है दो दिन या तीन दिन लगी है अब जाकर हमारे मुक्यमंत्री जीने आडर दिय है कि आप नोवी से वार्वी की कख्षा है रोज लगा सकते हैं तो उसको देखते हुए देखते हैं कि आप MP4 कितना सेलिवस को रिडियूस करता है फिर जैसे यह अबडेट आती है स्टुएंस में चैनल पर लेकर आता रहूंगा तो चैनल से जुड़े रहिए थैंक यू थैंक यू सो माइट